आप देख रहे है धर्म शिक्षा आईए जानते है आज का राशी फल मिनट तक रहने वाल है तदुपांत चतुदसी देथी आरंभ हो जाएगी नक्षतर भढ़नी रहने वाए दिन के नौ बचकर अठारा मिनट तक तदुपांत किर्टिका नक्षतर आरंभ हो जाएगा वत्योहार में आज है पिजास मोचन स्राद साथी मित्युवान समापती हो संपोर्ण रासी फल के वीडियो में हम जानने माने माले कुल बारा रासी वं का आज का रासी फल साथी हम जानेंगे आज का सुब समय, असुब समय, दिशासु, सुब खादे रासि उनसर, क्या खादे, पताथ आपके लिए सुब रहएगा रासि उनसर कौन सर रंग बैएगा और लखी नमर क्या रहने वाला है रासि के नुसर तो वीडियो में हमारे साथ अन्रक बनी लिए ताकि आपको संपूर्ण रासिफल की जानकारी हो पाए रासिफल का वीडियो पसंद आइ जानकारी अच्छी लगत तो असे लाइक करें साथ ही कमेंट बॉक्स में जह माताधी जोड लिखें आपको अगर इसी तरह के content देखना पसंद है, वीडियो देखना पसंद है, तो हमाई चैनल को subscribe जोड़ करें इसी तरह की वीडियो, वरत्योहर के वीडियो, पंचांग की वीडियो आपको हर रोज हमाई चैनल पर मिलता रहता है वीडियो आज के 12 रासी का रासी फल आपको बता नाराम करों, उससे पहले आएए एक नज़ गालने आज के गरहों किस्तिती पर क्योंकि ग्रहों के स्थिति पर पूरा रासी फल निर्भर करता है आज चंद्रमा राहू दोनों एक साथ मेज रासी में मंगल विरिश रासी में, केटु तला रासी में, सूर्य विश्चिक रासी में शुक्र, बुद्ध, दोनों साथ धनु रासी में, सनी मकर रासी में, गुरु मीन रासी में विराजित है मेश रासी में चंद्रमा दिन के 3 बच का 34 मिनट तक रहने वाए तरदरुपांथ चंद्रमा का विर्ष रासी में प्रवेस हो जाएगा तो इनी सवी ग्रहों का मिलादाहाल आज के रासी फल्मियम जानेंगे तो आएए बात करेंगे पहली रासी मेज रासी की मेज रासी में चंद्रमा आज पर्थमस्थान में विराजित हैं जिसके फ्लसरूप आज आपको आपके दोस्तों का सहयोग प्राप्त होगा आज कोई भी निर्ने भावगतावस ना लें ऐसे निर्नेों से आप परिसानी में पर सकते हैं बेरोजगार जातकों को रोजगार की प्राप्ती भी हो सकती है आपको आज भागे का साथ भी मिलेगा पडिवार के किनी दो सदस्यों के बीच मन मटाव बढ़ सकता है अगर आप पूरे पडिवार के साथ कोई धार्मिक कारी करेंगे तो उसमें आपको सफलता मिलेगी आज आपको आपके सहकर्मियों का सहयोग प्राप्त होगा लेकिन ध्यान रहे वो आपके काम का केरिट भी लेने का प्रियास करेंगे आज किसी सुनी-शुनाई बातों पर आँख मूंद कर भरोसा ना करें सच्चाई को परखें तब ही आगे बढ़ें व्यापार और धन की बात करें तो व्यापारियों को आज कोई भी नर्ने बहुती सोच समझ कर लेना चाहिए किसी अचानक साय चुनोतियों का सामना आपको करना पर सकता है तो इसके लिए पहले से ही सजेत रहें अगर कहीं निवेस करने का मन बना रहें तो एक बार अनभवी लोगों की सलाह जोड़ लें कर्ज लेने से आज आज आपको बिल्कुल बचना चाहिए विद्यार्थी की बात करें तो आज आज आपका मन पढ़ाई में लगेगा आप जिस लक्ष की प्राप्टी चाहते हैं उसके लिए अच्छी योजना बनाकर करी महनत करें सफलता आपको मिलेगी स्वास्त की बात करत आज आपको अपने स्वास्त के परती सचेत रहना चाहिए जिन जात्कों को हाई ये लो ब्लेड प्रेसर की सिकायत रहती है वह आज अच्छा महसूस करेंगे प्रेम समन्द की बात करेंट आज आपके जीवन साथी के साथ आपकी नोग जोग भी हो सकती है बाद में सब कुछ ठीक भी हो जाएगा और वह ही जातक प्रेम समन्द में कोई भी नियारिस्था बनाने से पहले सामने वाले को ज़रूर परकें आज आपके प्रेम समन्द में किसी प्रकार की चिंतावतपन हो सकती है आज किन केला खाएंगे तब के लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग रहने वाला है पीलारंग लकी नम्मर एक रहने वाला है बात करेंगे वरिसरासी की वरिसासिम चंद्रमा आज 12 हुए इस्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसुप जो जातक किराय के मकान में रहते हैं उनके मकान मालिक के साथ समन्द भी कर सकते हैं तो आपको साबधानी यहां पे रखनी चाहिए आज आपको संतान के तरफ से खुसी हो सकती है पडिवार में साकारात्मा गवातारोनिसकन बनेगा किसी पुरानी समस्या का अंध भी हो सकता है आपके आत्मिस्वास में कमी आ सकती है साथ ही अपने वानी पे नियंतन भी रखें क्योंकि आज आपके लराई जिगरे भी हो सकते हैं ओफिस में आपके सीनियर आपको किसी काम को लेकर उकसा सकते हैं, धहरी से काम ले या एक सोची सम्विश साज़िश भी हो सकती है, व्यापार और धन की बात करें, तो आज आपको व्यापार में हानी का सामना करना पर सकता है, अगर आज किसी के साथ पार्टनर्सिप पर व्य बात करेंगे विद्यार्थी की, विद्यार्थियों का मन चंचल रहेगा, पढ़ाई के लावा अन्य चीज़ों में समय बाद ना करें, अपने पढ़ाई पढ़ी ध्यान लगावें, सिक्षा के छेतर में विद्यार्थियों को अज दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है, स्व प्रेम समंध की बात के ऍत Rights के लिए आज के न अच्छा रहने वाला है, जीवन साथ ही को समय दें। उनकी भावनाओं की गद्र करें। इससे आपकेaran प्रेम समंध्र में मिठा सुद्पन होगी। प्यार के जार करने के लिए भी आज के न अच्छा रहने वाला है। आज किन दूद या दूद से बनीवी चीने खाएंगे तापके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग महरून रंग लाकी नमर नौ रहने वाला है बात करेंगे मिथुन रासी की मिथुन रासी में चंदर्मा आज 11 वे इस्थान में विराजित है जिसके फ्रसु आपको सफलता भी मिलेगी नए लोगों से मिलना दोस्ती होना संपव है आपको आज कुछ पारिवारिक समस्या का सामना भी करना पर सकता है लेकिन अगर आप अपने बुद्धी का इस्तेमाल करेंगे तो पारिवारिक समस्या सुधारने में भी आपको सफलता प्राप्त हो में विर्धी कर पाएंगे आपकी आए में बढ़ोतरी भी होगी जो आतक नोकरी कर रहे हैं उनके सीनियर अधिकारी उनसे परसन न रहेंगे आज किसी को कर्ज देने से बिल्कुल बचें अगर कोई बहुत जोरतमन व्रक्ति ना हो तो उसे पैसे उधार ना दे ऐसे पैसे विद्यार्थी की विद्यार्थियों के लिए आज का दिन अच्छा रहने वाला है आज आप अपनी पढ़ाई के लिए अनुकूल इस्थिति का अनभव करेंगे तो ऐसी इस्थिति का लाव उठावें ज्यादा से ज्यादा अपनी पढ़ाई पड़े ध्यान दें स्वास् साथी से आज उलच सकते हैं एक दूसरे से वाद व्याद की स्थेति उत्पन हो सकती है लेकिन यह सब होने के बाब जूद आपके रिष्टे मधूर बने रहेंगे जी बन साथी या अपने प्रेमी प्रेमी का के साथ समय बिताएं इससे आपके प्रेम समंद अच्छे बनेंग आज की चांदी के बरतन में खीर खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रहें गुलाबी रंग लकी नमर रहने वाले है पांच बात करेंगे करकरासी की करकरासी मचंदरमा दसमें स्थान में विराजित है जिसके प्रसुब आज आपके कारी छेते में आपको सम्मान की प्राप्ती होगी आप जो भी काम करते हैं उसमें आपको प्रोथ सहन मिल सकता है आपके प्रतिदंदियों को प्रास्त करने में आपको सफलता की प्राप्ती अपने घर के कारियों में आज आप व्यास्त भी रहेंगे, भगवान के परती आपकी आस्था बरहेगी, लेकिन संतान के तरब से थोड़ी चिंत आप कोई रह सकती है, तो अपने संतान का ध्यान रखें, आज घर में कलह का माहौल भी बन सकता है, आज आप आतमिश्वास से भरपूर रहेंगे परन्तु पिता के स्वास्ते से थर्चिंतित भी रह सकते हैं। व्यापार और धन की बात करें तो आज आप में आत्विश्वास भरपूर होने के कारण आप मानसिक दोर पर मजबूत न जराएंगे जिसका फाइदा आपको भी व्यापार में मिलेगा। जो आतक नोकरी कर रहे हैं। उन्हें अपने सहकर्मियों से चुनती मिल सकती है। आज आपके खर्च भी ज़्यादा हो सकते हैं। तो अपने फिजूल खर्चों पर नियंतरन जरूर रखें। विद्यार्थी की बात के तो आज आपके मित्र आपका ध्यान पढ़ाई से भटका सकते हैं। मौयल भून में ज़्यादा समय बरवाद ना करें। अपने पढ़ाई पढ़ी ध्यान दें। स्वास्तिकी बात के तो आज आपको अपने स्वास्तिके परती सचेत रहना चाहिए। कोई पुरानी बिमारी आपको आज परिशान कर सकती है। कुछ जातकों को जोरों का दर्थ परिशान कर सकता है। तो हलका व्यायाम करना आपके लिए अतियुत्तम रहेगा। प्रेम समंध की बात के तो प्रेम समंधों के लिए आज के लिए अच्छा रहने वाला है। जीवन साथी के साथ आज आप समय विदा पाएंगे। साथ ही आप यह भी जान पाएंगे कि आपका पार्टनर आपसे कितना प्यार करता है। आज के लिए उरत की डाल खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा। आपके लिए आज का सुबरंग पीला रंग लकी नमर रहने वाला है आठ। बात केंगे अब सिंग रासी की। सिंग रासीम चंद्रमा नौवे स्थान में विराजित है। जिसके फ्लसुप आज आप अपनी बातों को समाज में अच्छे डंग से दख पाएंगे। जिसके फ्लसुप आपके चाहने वालों के संख्या में विर्दी भी होगी। अगर आप रादनीती से जुरे हुए हैं तो उसका भरपूर लाभ भी आपको मिलेगा। आपके संतान का सहयोग आपको प्राप्त होगा। कोई पुराना फसा वरुका हुआ काम आपका पूराज हो सकता है। सरकारी कारियों से आपको लाभार मिलेगा आज आपको आपके मित्रों का सहियोग पृप्त होगा आज आप मानसिक सांथी का अन्यभव भी करेंगे लेकिन कुछ जाता किसी अज्ञात भह से परिषान भी रह सकते हैं व्यापार और धन की बात के चाहे व्यापार करते हो जौब करते हो आपके अधिनस्त करमचारियों का सहीयोग प्राप्त होगा किसी करीबी मित्र या सगे समंधियों की मदद से व्यापार में आपको लब हो सकता है आज आपके व्यापारिक प्रतिदिंदी आपको व्यापार में नुकसान पहुचाने की कोशिस कर सकते हैं लेकिन व्यापार में आपके इस्थिती अच्छी फिर भी बनी रहेगी जिन जात्कों को मकान या गारी की तलास है उनकी तलास पूरी हो सकती है जू या तक नुकृरी कर रहे हैं उनके लिए भी आज के न अच्छा रहने वाले हैं उफिस में कोई नई जीमेदारी आपको दी जा सकती है आपके ट्रांसफर होने की योग भी बन रहे हैं विद्यार्थी की बात करेंद विद्यार्थियों के लिए आज के नच्छा रहने वाला है जो विद्यार्थी प्रतियुक्ता परिक्षा की तैयारी कर रहे हैं उन्हें भी सफलता मिल सकती है स्वास्त की बात करेंद आज आपका स्वास्त अच्छा रहेगा मान सिक सांती का अनभव भी करेंगे आप प्रेम समंध की बात करेंद प्रेम समंधों को सुद्रिट बनाने के लिए आज अपने जीवन साथी के साथ समय बिताएं अपने आपको उचा और अपने जीवन साथी को नीचा दिखाने की कोशिस तो भूल कर भी ना करें इससे वाद वियाद के स्थेदित्पन हो सकती है जिन और विवाही जातकों को साथी की तलास है उनकी खोज आज पूरी हो सकती है आज किन दूद या दूद से बनी वी चीज़े खाएंगे तो आपके लिए सुबर हैगा आपके लिए आज का सुबरंग औरेंज क्लर लखी नमर रहने वाला है दो बात करेंगे अपकी कन्यारासी की कन्यारासीम चंदर्मा आज आठ्वें अस्थान में विराजित है जिसके फ्लसुप आज आपको परिवार जनों का साथ मिलेगा साथ ही आपके जो बड़े भाई बहन है उनका भी सहयोग प्राप्त होगा माता पिदा से कुछ आर्थिक सहयोग मिल सकता है पड़िवार में सुख सांती का माहौल बना रहेगा जिसके फ्लसुप घर में साकरत मकता भी रहेगी लेकिन आज आज आपके लिए लराई जहरे के योग बन रहे हैं तो आपको सबसे अच्छे समंध बना के रखने होंगे खास करके सगे समंधियों से परोशियों से किनी किनी जातकों को कोई अच्छा दोस्त भी मिल सकता है लेकिन किसी नए पर भुरसा करने से पहले उसकी जाट ज़रूर करें आज आपके जिद्धी रवाईय की वज़े से आपको कुछ नुक्सान हो सकता है तो कल्बनाओं के पीछे ना दो रहें सोच समझकर ही काम ले अगर अपने पिता और धर्मगूर की सलाह से किसी काड़ी को करेंगे तो उसमें आपको सफलता की प्राप्ती होगी व्यापार और धन की बात करें आज आपको व्यापार में करी चुनोतियों का सामना करना पर सकता है लेकिन इस चुनोति से घबराएं नहीं बलकि इसका सामना डटकर करें आज किसी से पैसे उधार लेने से बिल्कुल बचें आज कर लिए कि पैसे आप जल्दी से चुका नहीं पाएंगे जो जातक नोकरी कर रहें उनके सहकर्मियों के साथ उनके समन्द भिगर सकते हैं आज आपके सहकर्मी आपके बड़े प्रतिदंदी साबित हो सकते हैं इससे बचने के लिए अपने सीनियर के सामने अपने आपको अच्छे से प्रेजेंट करें आज आपके खर्चों में विर्धी होगी विद्यार्थि की बात करें विद्यार्थियों के लिए आज के इन सामाने रहने वाला है अपने समय को बरवाद करने से बचें समय का एक एक पल महतपूर्ण है उस पल का लाप जो उठावें अभी ध्यान अपना सिर्फ और सिर्फ अपने पढ़ाई पड़ी लगावें स्वास्थ की बात करें तो आज आपका स्वास्थ अच्छा रहने वाला है लेकिन आपको अपने स्वास्थ का ध्यान रखना चाहिए तले, भूने और मसाइदार खानों से दूर रहना चाहिए प्रेम समन की बात करें तो जीवन साथी से हलकी नोग जोग के बाद अच्छे संबंद भी बरेंगे आपको कोई पार्टनर भी आज मिल सकता है लेकिन पार्टनर का चुनाओ करने में आपको सब्धानी बरतनी चाहिए प्यार के जहार करने से भी आपको बचना चाहिए आज के गुर अपने खादिपदात में सामिल करेंगे आप तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग सुनहरा रंग लकी नमर चार रहने वाला है बात केंगे तुलारासिकी तुलारासिम चंत्रमा साथमें अस्थान में विराजित है जिसके फ्रसुब आज आप अपनी बातों को समाज में मजबूती के साथ रख पाएंगे आपके बच्चों के साथ आपका समय चबीतेगा कई माइनों में आज के नपकी चुनुतियों से बार रह सकता है आज अगर आपको जीवन का कोई भी बड़ा फैसला लेना हो तो किसी अनभावी लोग की सलाह जोड़ ले आज आपके मन में कोई नाकारत्मक विचार आ सकते हैं जिससे आपका कारी भी प्रभावित हो सकता है आज आपकी बोली गई बातों को आपके परतिद्वन्दियों दोरा तोर मुरोर का पेस किया जा सकता है तो कुछ भी बोलने से पहले साभवानी बढ़ते हैं किनी किनी जातकों के उनके पिता के साथ समन्द बिगर सकते हैं तो यहाँ पे साभवानी आपको बरतनी चाहिए आज अगर घर में अपने बड़े कासीरवाद लेकर किसी काम के लिए निकलेंगे तो उसमें आपको सफलता मिलेगी आफिस या व्यापार में आपके सहकर्मियों के साथ आपको समय अच्छा भी देगा व्यापार औधन की बात के दो व्यापार के दिश्टी से आज की नप के लिए अच्छा रहने वाला है जुआ तक व्यापार करते हैं उन्हें व्यापार में लाव हो सकता है समान व्यापारियों के बीच आपकी परतिष्ठा भी बढ़ेगी आवेशक्ता होने पर आपके भाईबानों से आर्थिक मदद भी मिल सकती है नोकरी करने को आले जातकों के लिए भी आज किन अच्छा रहने वाला है आफिस में सहकर्मी और सीनियर के बीच आपका मान समान बढ़ेगा विद्यार्थी की बात के तो आपको आज लक्ष की प्राप्ती के लिए ज़्यादा मेहनत करना की आवेश सकता है ज़्यादा मेहनत करेंगे तो ही आपको सफलता की प्राप्ती होगी स्वास्त की बात करें स्वास्त के दिश्टी से कुल मिला के आपके लिए अच्छा दिन रहने वाला है किनी किनी जातकों को किसी प्रकार के चिंताज रह सकती है तो अपने स्वास्त का ध्यान रखें प्रेम समन की बात के तो विवाहित जातकों को आज जीवन साथी का सहयोग प्राप्त होगा जो दादक और विवाहित हैं उन्हें कोई नया पार्टनर भी मिल सकता है आज किन तामबे के बरतन में पानी पियेंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग लाइट ये लोकर लकी नमर छे रहने वाला है बात करेंगे विश्ची क्रासी की विश्ची क्रासीम चंदरमा छटे है स्थान में विराजित है जिसके प्रसुब आज आपके कारियों के अधिकता रहेगी कारी छेत में पड़िवतन का मन भी आपका हो सकता है आज आप अपनी वानी की मदूरता से बहुत सारे कारियों को लिप्टा सकते है अगर आप अपनी वानी पे आज अंकुस नहीं लगाएंगे तो बहुत साई लोगों के आकरोस का सामना आपको करना पर सकता है सासन और सत्ता के लोगों से कुछ सहयोग आपको मिल सकता है आपके परिवार की परतिष्ठा भी बढ़ेगी अगर कुछ नियाकारी आरम करना चाहते हैं तो उसमें समस्या उत्पन नों कुछ हो सकती है मन में किसी प्रकार के चिंताएं भी रह सकती है व्यापार और धन की बात करें तो अगर कहीं आपके पैसे बकाया हैं तो वहां से पैसे वसोली की पूरी संभावना बन रही है पिछले कर्ज को आप चुका पाएंगे व्यापार में अगर कुछ लंबे समय से दिक्कतें चली आ रही है तो उसे खत्म करना अब अतियावस्यक हो गया है इससे वरना बहुत ज़्यादा हानी का सामना करना पर सकता है विद्यार्थी की बात करें तो आज आपका मन पढ़ाई में लगेगा लेकिन सफलता की प्राप्ति के लिए आपको और भी ज़्यादा मेहनत करने की आवश्य सकता है स्वास्त की बात करें जीन जातकों को जोरों का दर दिये गठिया से समंदित समस्या रहती है उन्हें थोरे परेसानी का सामना करना पर सकता है आज आपको तनावपूर्ण वाताब्रण में रहने की सला बिलकुल भी नहीं दी जा रही है प्रेम समंद की बात करत आज आपका पारिवारिक जीवन सुख में रहेगा जीवन साथी को समय दें और उसे समझें इससे प्रेम समंद में नई उर्जा का संचार भी होगा लेकिन प्रेम समंदों में सोच समझ कर ही आगे बरहें किसी तीसरे व्यक्ति की वज़ा से आपके प्रेम समंद में दरार उत्पन ना होने दें आज किन गेहूं से बनी हुई चीए खाएंगे तो आपके लिए सुख रहेगा आपके लिए आज का सुख रंग गुलाबी रहेंगे लकिन मर रहने वाल है तीन बात केंगे धनुवासिकी धनुवासिम चंदरमा पांच में इस्थान में विराजित है जिसके फ्रसुप आज आज आपको कई परकार के परेशानियों से मुक्ति मिल सकती है कलातमक कारियों में आपकी रूची बढ़ेगी आपके व्यक्तित में साकारतमक बदलाओ आ सकता है आज अपनी माता के साथ कुछ समय जोरू बिताएं और उनकी मन सिति को समझें इससे आपको असी मन की सांती प्राप्त होगी यदि आप साधी सुदा हैं तो आपके सोसुराल पक्से से किसी के साथ वाद व्याद हो सकते हैं तो यहाँ पर आपको साभ़ानी बरतनी चाहिए आज आप अपने बच्चों की परहाई को लेकर थोई चिंतित रह सकते हैं इसके लिए आपको अपने बच्चों की परहाई में रुची समझनी होगी और बच्चों को उनके रुची के अनुसार ही केरियर के लिए पेरिट करें व्यापार उधन की बात केद व्यापारियों के लिए आज किन अच्छा रहने वाला है आपके आत्मिस्वास में विर्धी होगी जिसका फाइदा आपको भी व्यापार में मिलेगा आज किसी जुरुत्मिन बक्ति को धन का दान जोरू करें नोकरी करने वाली जात्कों के लिए भी आजके इन सामाने रहने वाला है नोकरी में परिवर्थन का मन आपका हो सकता है कुछ जात्कों को सट्टे बाजी से लाब भी हो सकता है विद्यार्थी की बातकेट विद्यार्थियों का मन चंचल रह सकता है अपने आपको सोसल मीडिया और मुवाइल फोन से थोड़ दूर रखें अब आपको अपने केरियर के परती सचेथ भी हो जाना चाहिए स्वास्त की बात कित आज आपको किसी प्रकार की चिंता रह सकती है मन असांत भी रहेगा जो रहतक पहले से विवान है उन्हें अपने स्वास्त का ज्याद ध्यान रखना चाहिए प्रेम समय की बात कित आज आप जीवन साथी को समय दे पाएंगे जीवन साथी पर किसी प्रकार का सक करने से पहले सचाई को जानने की कोसिस करें अगर आप लंबे समय से प्यार के जार के सोच रहें तो यह समय आपके लिए अच्छा सावित हो सकता है आज किन हरी सब्जियां खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग पी लारक लगी नम्मर चार रहेगा बात करेंगे अब मकर रासी की मकर रासी मचंदरमा चोथे स्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसुब आज आज आप किसी पर भी अपनी बाते थोपने की कोशिस ना करें आपको यहां से नुकसान हो सकता है आपके दोस्तों के साथ आपको अच्छे समन्द बना के रखने का प्रयास करना चाहिए उनसे लराई जगरे की संभाव ना पन रही है अगर सांती से काम लेंगे आप तो आपके बहुत सारे कारी बन भी सकते हैं अपने लगन और आत्मिस्वास से आप अपने कारियों को बहतर धंग से कर पाएंगे जो आतक मीडिया से जुरे हुएं उनके लिए आज के नच्छा रहने वाला है व्यापार और धन की बात करेंगर तो आज आपने साहस और प्राक्रम के बल पर अपने कारी छेतर में इस्तिती को सुधार सकते हैं आपका आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा यस और कीर्थी में वर्धी भी होगी आपके व्यापार में तेजी देखनी को मिलेगा अपने काम पर फोकस रहें इससे आपको फाइदा भी होगा नोकरी करेंवाली जातकों के अपने सीनियर अधिकारियों से मतभेत बढ़ सकते हैं तो यहाँ पर आपको साभने निश्ची तोर पर रखनी चाहिए अपने फिजूल घर्चों पर नेंतन भी रखना चाहिए विद्यार्थी की बात करेंद आज विद्यार्थियों को सिक्षा के छेतर में सुभफ़लों की प्राप्ती होगी तो डटकर मेनत करें स्वास्त की बात करें जिन जातकों को जोरों का दर्द या गठिया से समन्दित समस्या रहती है उन्हें आज परेशानी रह सकती है आज आपका ब्रेट प्रेशर नॉर्मल रहेगा व्यायाम करें योग करें इससे आपके स्वास्त को फायता होगा प्रेम समन्द की बात के तो आज अपने जीवन साथी के साथ किसी दूसरे के वज़ा से मत्भेद उत्पन हो सकते हैं कुछ भी ऐसा सोचने से पहले बातों को गाराई से जोर जाने आज किन मसूर की दाल खायेंगे तापके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब लंग हरारंग लगी नमबर रहेगा 6 बात करेंगे कुमरासिकी कुमरासिम चंद्रमा 30 स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुब आज आज आपको छोटे भाई भनों का सहयोग पराप्त होगा आपके इसी जोरतन व्रक्ति की मदद जरूर घरें इससे आपको भी जीवने फायदा होगा आपके पिता यो उच्चे दिकारियों का सहयोग पराप्त होगा सामाजिक कारियों में आपकी रूची बढ़ेगी मन में ने ने विचार आएंगे इन विचारों को सहेज कर अपने जीवन में आगे बढ़ें स्वाधिष्ट भोजन का अनेंदो ठापाएंगे परिवार के साथ किसी धार्मी क्यात्रा पे जाने के या धार्मी कारी करने के अवसर प्राप्त हो सकते हैं आज किसी गलतफायमी के कायन आपके और आपके प्रिये जनों के बीच लड़ाई जगरे हो सकते हैं तो यहाँ पे भी साथानी आपको रखनी चाहिए व्यापाल धन की बात करें तो आज आपको आपके केरियर में सफलता की प्राप्ती होगी आज आपने विरोधियों पर विजय प्राप्त कर पाएंगे आर्थिक मामलों में आपको सफलता की प्राप्ती हो सकती है परिवार के किसी व्यक्ति से आपको धनलाब भी हो सकता है जुदा तक नोकरी करते हैं उनको आफिस में ऐसे लोगों से सब्धान दाना चाहिए जो उनके दोस्तों हैं लेकिन उनकी चबी विजारने की कोशिस करते रहते हैं विद्यार्थी की बात करेंद विद्यार्थियों के लिए आज के मिलादला रहने वाला है परहाई से आपका मन भट्रक सकता है ऐसे लिए अपने लक्ष का धिहान करेंगे तो आपको फायदा भी होगा स्वास्त की बात करेंद आज आपका स्वास्त अच्छा रहने वाला है चुस्ती और फूर्ती का अन्भव भी करेंगे लेकिन आपको मौसमी विवाडियों से अच सचेत भी रहना चाहिए प्रेम समन्त की बात केद आज आप जीवन साथी के साथ समय बिताएं इससे आपको और आपके जीवन साथी को दोनों को अच्छा महसूस होगा आज के इंचान्दी के बरतन में खीर खाएंगे तो आपके लिए सुभ रहेगा आपके लिए आज का सुभ नग नील आरंग लकिन नमर तीन रहने वाला है बात कैएं मीन डासी की मीन दासिम चंद्रमा दूसरे स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुब आज आपका मन आत्मिस्वास से भरपूर रहेगा लेकिन मन में नेका रत्माग विचार भी आ सकते हैं छोटी मोटी परिशानियां आएंगी लेकिन उन परिशानियों पर विजय प्राप्त करने के कोशिश करें कुछ नई विचार आपके लिए फाइदे मन साबित हो सकते हैं आज अगर किसी की मदद करें तो उसका फाइदा भी आपको कहीं न कहीं मिलेगा बिना जांच पर टाल किये किसी वेवसाई या कानूनी दस्तावेज पर हस्ताक्षर बिल्कुल भी ना करें इससे आप मुस्किलों में पर सकते हैं व्यापार उधन की बातकर आज आपको व्यापार में लाब होगा व्यापार में जो भी आपके प्रतिदन्दी हैं उन पर आप विजय प्राप्त कर सकते हैं जुरा तक नोकरी कर रहे हैं उनके लिए आज किन अच्छा रहने वाले आपके सीनियर या बॉस आपके कारी से प्रभावित हो सकते हैं लेकिन आपको सलाध दी जाती है कि अपने बॉस के सामने खुद की पर भी ना करें इससे निगेटिव में जा सकते हैं विद्यार्थी की बातकेत पत्युक्ता परिक्षा की त्यारी करने वाली विद्यार्थी अपने दिड इच्छा सकती से लक्ष को प्राप्त कर सकते हैं तो अपने पढ़ाई पर ध्यान दें स्वास्त की बातकेत आज आपको मौसमी बीमारियों को लेकर सतर्गता रखनी चाहिए आपके साररिक और मांसिक बीमारी की जर आज आपका दूक हो सकता है व्यायाम करें, खुली हवा में टालें, आपके स्वास्त के लिए अच्छा रहेगा प्रेम समंद की बात के तो अपनी बात हैं अपने जीवन साथी पर आज थोपने से कलह के स्थिति उत्पन हो सकती है अपने जीवन साथी को बराबर कादिकार दें इससे आपके समंद मधूर बने रहेंगे आज के नहारी सब्जियां खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग पी लारंग लगी नमर रहने वाल है दो तो मित्रों ये तो थाज के 12 रासी का रासी फल आप जानेते हैं आज का सुब समय आज का सुब समय यानि की उली काल रहने वाला है दिन के 12 बच के 11 मिर्स लेकर दिन के 1 बच कर 29 मिर्ट तक इस समय में कोई भी नया कारी आरहम करेंगे तो इसमें आपको सफलता हाथ लगेगी आज का असुब समय यानी की राहू काल रहने वाला है दिन के 2 बच कर 47 मिर्ट से लेकर सामके 4 बच कर 5 मिर्ट तक इस समय में कोई भी नया कारी आरम करेंगे तो उसमें आपको और सफलताथ लग सकती है दिसासूर आज उत्तरदिसा में उत्तरदिसा में किसी भी खास परियोजन से यात्रा आरम बिल्कुल भी ना करें यहाँ आपको नुक्सान हो सकता है और सुब खाद्याज का गुर रहने वाला गुर का च्छोड टुकरा भी खाकर यात्रा आरम करेंगे किसी नई कारी को करेंगे तो उसमें आपको सफलतात लगेगी तो मैं तो यहाँ पर मैं आपको आज का संपून रासिपल बता है कल के संपून रासिपल के लिए जो रहे है धर्म सिक्षा के साथ देखते रहिए धर्म सिक्षा जे मात अदि